asia cup की मेजबानी पाकिस्तान से छिन चुका है। ऐसे में पाकिस्तान asia cup खेलेगा या नहीं खेलेगा ये अभी तय नहीं है, लेकिन पाकिस्तान विश्व कप खेलने भारत आएगा ऐसी रिपोर्ट्स हैं। और जब पाकिस्तान भारत खेलने विश्व कप में आएगा तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि भारत और पाकिस्तान के बीच महामुकाबला कब होगा। तो इस महामुकाबले की तारीख के बारे में एक रिपोर्ट में बातें सामने आई हैं, आज वो बताऊंगा। साथ ही बताऊंगा कि जो cricket का विश्व कप होने जा रहा है अक्टूबर नवंबर के महीने में, उसका पहला मैच किन दो टीमों के बीच खेला जाएगा, भारत पाकिस्तान का मुकाबला कब होगा, कुल कितने टीमें विश्व कप में शिरकत करेंगी, सारी बातें होंगी। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। cricket विश्व कप अक्टूबर नवंबर के महीने में होने जा रहा है और इससे पहले कि आपको ये बताऊं कि भारत और पाकिस्तान का मुकाबला कब होगा, ये बता देता हूं कि जो इस विश्व कप का पहला मुकाबला है वो पिछले विश्व कप के विनर और रनर के बीच खेला जाएगा, मतलब विजेता और उपविजेता के बीच में, मतलब कि इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में विश्व कप 2023 का पहला मुकाबला होगा। और यह मुकाबला होगा 5 अक्टूबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। और आपको यह भी बता दूं कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा 19 नवंबर 2023 को। बात आती है कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो हाई वोल्टेज मुकाबला होना है वो कब होगा, जिसकी प्रतीक्षा पूरी दुनिया कर रही है। तो खबर यह है कि भारत और पाकिस्तान के बीच 15 अक्टूबर को मुकाबला खेला जाएगा और जो अब तक बातें सामने आ रही हैं उसके अनुसार भारत और पाकिस्तान का जो मुकाबला होगा वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में ही होगा। हालांकि ये भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पाकिस्तान को इस पर आपत्ति है और जब पीसीबी के अध्यक्ष नजम सेठी दुबई गए थे आईसीसी के कार्यालय, तो वो अहमदाबाद में भारत पाकिस्तान का मुकाबला नहीं खेलना चाहते हैं। अब देखिए धीरे-धीरे बातें जो हैं वो पाकिस्तान मानने लगा है। पहले तो कह रहा था कि वो विश्व कप खेलने जो है भारत आएगा ही नहीं, उसके भी मैचेस किसी न्यूट्रल वेन्यू पर करवाए जाएं। अब जबकि asia cup की मेजबानी छिन चुकी है तो खबर ये है कि वो ये तो मान गया है कि वो भारत खेलने आएगा विश्व कप। हाँ, ये बात अलग है कि अभी उसे अहमदा के, अहमदाबाद के नाम से थोड़ी परेशानी है, लेकिन देखिए वक्त गुजरता है तो मुझे लगता है कि शायद वो परेशानी भी और वो आपत्ति भी खत्म हो जाए। तो भारत और पाकिस्तान के बीच 15 अक्टूबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में मुकाबला होगा। लेकिन अगर हम भारत के पहले मैच की बात करें विश्व कप 2023 में, तो खबर यह है कि रोहित शर्मा की टीम अपना पहला मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से खेलेगी। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ऑस्ट्रेलिया से खेलने के लिए भारतीय टीम चेन्नई की ओर रुख करेगी, क्योंकि वो चाहती है कि जो स्लो विकेट है, जो स्पिनर्स को थोड़ी सी हेल्प देती हो ऐसी पिच, वैसे विकेट पर भारत और ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला हो। तो ये चेन्नई की बात मैंने अपने पिछले कार्यक्रम में भी कही थी और यही अब रिपोर्ट्स भी आ रही है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चेन्नई में ही मुकाबला होगा और विश्व कप में ये भारत का पहला मैच होगा। आपको यह भी बता दूं कि विश्व कप 2023 में कुल 10 टीमें शिरकत करेंगी और इन 10 में से 8 टीमों ने World Cup के लिए क्वालिफाई कर लिया है। दो टीमें जो है अभी तक तय नहीं हो पाई हैं कि दो और कौन सी टीमें होंगी और इन दो टीमों के लिए एक क्वालिफाइंग टूर्नामेंट जिम्बाब्वे में जून जुलाई के महीने में खेली जाएगी और उस टूर्नामेंट के बाद ही पता चलेगा कि वो दो टीम कौन सी हो सकती है। और दिलचस्प ये है कि ये जो दो टीमें को आना है ना, उसमें जो दो विश्व कप जीत चुकी टीम है वो अब तक क्वालिफाई नहीं कर सकी है। श्रीलंका और वेस्टइंडीज की टीम अब तक विश्व कप के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकी है और अब वो ये जिम्बाब्वे में होने वाले क्वालिफाइंग टूर्नामेंट में खेलेगी, जहां पर श्रीलंका, वेस्टइंडीज के अलावा यूएसए, यूएई, ओमान, स्कॉटलैंड जैसी टीमें होंगी। तो और जिम्बाब्वे तो हो गई, वो वहां का मेजबान है। तो 10 कंट्रीज के बीच एक मुकाबला अब होना है और उसमें से दो टीमें निकलकर आएंगी। इन 10 टीमों को ज्वाइन करने के लिए यहां पर 8 में से दो और आएंगी तो 10 हो जाएंगी। आपको यह भी बता दूं कि जो विश्व कप 2023 है वो राउंड रॉबिन फॉर्मेट पर खेला जाएगा, मतलब हर टीम एक दूसरे से कम से कम एक बार जरूर खेलेगी। तो 10 टीमें हैं, इसका मतलब हर टीम को 9 मैच तो मिलेंगे ही मिलेंगे। और फिर जब सारे मैचेस हो जाएंगे राउंड रॉबिन लीग के आधार पर, तो जो 4 टॉप टीमें रहेंगी वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी और फिर सेमीफाइनल के बाद फाइनल मुकाबला 19 नवंबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा। तो अभी जो स्थिति है, जो टीमें अब तक, 8 टीमें अब तक क्वालिफाई कर चुकी हैं विश्व कप 2023 के लिए, उसमें अगर हम बात करें तो भारत है, पाकिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, इंग्लैंड है, इसके अलावा साउथ अफ्रीका है और फिर हम बात करें तो बांग्लादेश है और अफगानिस्तान है। ये आठ टीमें जो है अब तक विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर चुकी हैं और दो और टीमों का इंतजार है। तो देखते हैं वो दो टीमें कौन होती हैं। फिलहाल आपके लिए सूचना ये है कि भारत और पाकिस्तान के बीच विश्व कप का जो मुकाबला होगा वो 15 अक्टूबर को हो सकता है। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।